बच्चों देखो हमारे पास दूसरा न्यूमेरिकल है, क्या कह रहा है, the displacement of a particle, एक डिस्प्लेसमेंट हो रहा है किसी भी पार्टिकल का, moving along X axis, X axis के अलोंग मूव कर रहा है, is given by the equation, यानी जो एक्स है वो आपके पास क्या है बच्चों, यहाँ पर एक डिस्प्लेसमेंट है, एक्स क्या है आपके पास, एक डिस्प्लेसमेंट है जिस जो किसके बराबर है, eighteen t plus five t square. और आपको क्या निकालना है, कैलकुलेट द वेलोसिटी, आपको वेलोसिटी फाइंड करना है। तो बच्चों मैंने बताया था एक्स दे रखा होगा तो आपको वेलोसिटी निकालनी होगी, तो वेलोसिटी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशियल करना पड़ेगा, है ना। तो हमें यहाँ पर फिर से क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशियल करना पड़ेगा। तो बच्चों इसके लिए आप क्या लिखेंगे, वेलोसिटी क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम या displacement upon time, change in displacement upon time, हमने इस तरीके से लिख दिया, जहां पर d upon d t as it is, x की वैल्यू कितनी है बच्चों, eighteen t plus five t का स्क्वायर, एक्स की वैल्यू कितनी है बच्चों, eighteen t plus five t का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, ये चीज़ आ गया। अब आप इसमें अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, देखो एटीन कांस्टेंट है तो ये बाहर आ गया, d t upon d t plus five constant है, डी टी और टी का स्क्वायर। अब बच्चों देखो eighteen d t upon d t, जिसको इंटीग्रल नहीं, जिसको डिफरेंशियल नहीं पता, देखो मैं सिर्फ एक बता रहा हूँ कि अगर सेम सेम ऊपर लिखा हुआ है तो यानी इसका मतलब हो गया बच्चों वो वन हो गया। ठीक है, अगर सेम सेम लिखा हुआ है इसका मतलब है बच्चों वो वन हो गया। तो इसका मतलब क्या है, देखो कैसे वो वन हुआ, इसकी पावर वन थी, टी की पावर वन थी, वन बाहर आ गया है ना, तो वन में से वन जाएगा तो कितना बच जाएगा, जीरो बच जाएगा। और बच्चों जिसकी पावर जीरो होती है वो क्या होता है, वन होता है। क्लियर है ना। तो ये आ गया plus five as it is, t का स्क्वायर है तो टू बाहर आ जाएगा बच्चों, और टी की पावर कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो क्या रह गया आपके पास, इस इक्वल्स में एटीन प्लस टेन टी आ गया। अब वो क्या कह रहा है, टाइम कितना बच्चों आपके पास टू सेकेंड है, तो आप टी की जगह पे कितना रख देंगे, टू रख देंगे, तो एटीन प्लस ट्वेंटी, तो यानी कितना आंसर आ गया, thirty eight, thirty eight metre per second आ गया। तो बच्चों इतना वेलोसिटी इसके अंदर यहाँ पर आपको निकालना था। तो I hope आपको ये वाला न्यूमेरिकल यहाँ पर समझ में आ गया हो।